हेलो एब्रिवन सिलाई फैशन में आपका स्वागत है आज मैं आपको सिखाने वाली हूँ नेक का बहुती बीटिफुल डिजाइन जो आज का ट्रेंड में बहुत जादा चल रहा है तो जिसके लिए ये मैंने बुकरम ले रखी है और जो हमारी बुकरम है वो डवल फोल्ड है तो डवल फोल्ड के हिसाब से मेरी जो बुकरम की चोड़ाई है वो 6 इंच है और हमारी लैंट है 9 इंच तो शुरू करते हैं हम अपना डिजाइन बनाना तो सबसे पहले हम लेंगी इसकी चोड़ाई तो चोड़ाई पर लेंगे हम 5 इंच तो हमने पहले निशान लगाए अपना 5 इंच पर और गहराई लेंगे हम इसकी साइट इच तो 7 इंच पर हम यहाँ निशान लगाएंगे और फाइव इन्च की निचे एक हम लाइन ड्रो करेंगे इस लाइन को इस लाइन से हम मिला देंगे जिसे हमारे एक बॉक्स तयार होगा अब हम देंगे इसमें गोल आई तो गोल आई के लिए हम एक दो इन्च की उचाई बे निशान लगाएंगे और अब इस निशान को मिलाते हुए देखिए इस तरह में गोलाई दूए अब हम दूसरा निशान लगाएंगे तो दूसरा निशान लगाएंगे हम 7 पॉइंट पर इस निशान को हम पूरा ड्रॉ करेंगे अब हम इस निशान को भी मिलाते हुए गोलाई की शेफ देंगे अब हम लगाएंगे एक और निशान तो ये निशान लगाएंगे हम 1-7 पॉइंट पर अब हम तीसरा निशान लगाएंगे 1-7 पॉइंट पर अब इस पॉइंट से हम इस पॉइंट को मिला देंगे अब हमें लीने हैं एक और तो इस पे हम निशान लगाएंगे 6 पॉइंट पर अब हम इसमें भी गोलाई दे देंगे देखे हमारे ये नेक का जो है वो पूरा ड्रो हो चुका है अब मुझे करनी है इसकी कटिंग तो सबसे पहले हम करेगे उपर वाले की कटिंग दिखे कि हमारा पहला ये दूसरा और ये हमारा लास्ट दिखे पहला ये हमारी कुछ इस तरह कटिंग है मुझे ये डिजाइन कम्प्रीट करना है तो सबसे पहले जो मेरा फर्स्ट नेक डिजाइन है उसको मैंने कट किया है और ये हम अब एस्ट्रा कपड़े पर अटेश करना है जो हमारा एस्ट्रा कपड़ा है तो मैं इस पर एक कच्ची सिलाई लगाऊंगी अब मैं इसको जो एस्ट्रा कपड़ा है उसको निकाल दूँगी अब इसको फोल्ड करके मैं इस पर एक कच्ची सिलाई लगाऊंगी अब जो हमारा यह छोटा वाला नेक कर डिजाइन था इसको मुझे एस्ट्रा कपड़े में टेश करना है जैसे मैंने बड़े को किया था तो पहले हम इसको करते हैं और इस पर भी मुझे अब एक कच्ची सिलाई लगानी है अब हमारी जो बीच की यह कटिंग है इसको मैं एक नीस्पेपर पर रख रही हूं और हमारी जो कटिंग है उसको हमें सेम ट्रो करना है अब हम इस पर डिजान अटेश करेंगे यह मैंने डिजान के लिए फैब्रिक को काटके रखा है जिसकी हमने चोड़ाई दो इंच लिए है और लंबाई भी दो इंच है इस से हम डिजान बनाने वाले हैं तो देखिए पहले हम इसको ऐसे फोल्ड करेंगे और फिर इसको ऐसे फोल्ड करेंगे और हमारा जो हमने नीजपेपर पर गले का नेक के डिजान अटेश किया है इस पर हम इसको ऐसे रख देंगे और इस पर हम करेंगे सिलाई देखे इस तरह से पहले हम इसको ऐसे करेंगे इसको ट्रेंगल बनाएंगे और फिर हमारा जो ड्रो करावा एडिया है उसमें हम इसको ऐसे अटेच कर देंगे और हमें सिर्फ जो हमारी लाइन की चीवी है उसी पर हमें से लाइन लगाना है देखे इस तरह तो इस तरह मुझे सारे पर ऐसे डिजाइन बनाने हैं तो ये लाइन मेरी पूरी कंप्लीट हो चुकी है अब जो हमारी दूसरी लाइन है उस पर भी मुझे ट्रेंगल बनाना है और इसके अपोजिट हमें इसको यहां लगाना है जहां जहां भी हमारे ट्रेंगल लगे हुए हैं डिजाइन के उसके अपोजिट हमें लगाने है तो नीज पीपर पर हमारा डिजान कंप्लीट हो गया है अब मुझे लेना है कुर्टी का फ्रेंट पार्ट और जो हमारे सबसे पहले ने की चोड़ाई थी वो इसको मैंने इसमें टैच करना है तो इसकी सेंटर पर मैं एक निशान लगाऊंगी और इस सेंटर को हम इस सेंटर के उपर रख देंगे सेंट प्रोशेज हमें यहां कच्छी सिलाई लगानी है अब हमें किनारे किनारे पर करनी है पूरे पर पक्की सिलाई अब भी बीच का जो हमारे एश्टरा कपड़ा है हम उसकी कटिंग कर देंगे अब मैं लगाऊंगी इसमें छोटे-छोटे कट ता लगाने वाली हो पहले कच्छी सिलाई तो पूरे नेकपे में एक कच्छी सिलाई लगांगी जिसको हम बार में निकाल देंगे यह नेकपे में पूरी कच्छी सिलाई लगा दी है अब जो हमने यह नूज पेपर पर डिजाइन बना रखा है इसको हम इसमें अटेच करेंग तो इसके लिए पहले वाला डिजाइन जो हाँ पहली लाइन इस लाइन के उपर रखेंगे और यहाँ पर देंगे एक लंबी सिलाई जो हमारी सिलाई है उस सिलाई के उपर रखना है इसी तरह मुझे यह पूरी सिलाई करनी है इस तरह से मैंने इस गले को इस पर अटेच कर दिया है अब जो हमारा ये वाला नेक है इसको मुझे एक और एस्ट्रा कपड़े पर अटेच करना है देखे इस तरह और इसकी किनारी किनारे में मुझे पूरे पर सिलाई लगानी है तो इसको मैंने स्पेटेश कर लिया है हमें करूंगे इसकी एस्टर जो हमारा थोड़ा कपड़ा है हम उसको थोड़ा थोड़ा एस्टर लेंगे इस तरह मैंने ये नेक की कटिंग करी है अब करेंगे हम अंदर से कटिंग जैसे हम नॉर्मल करते हैं और थोड़ा-थोड़ा कपड़ा छोड़ देते हैं और इसमें छोटे-छोटे कट लगाएंगे अब इस तरह मैं इस पट्टी को ऐसे मोड़ूंगी देखे इस तरह और इसको अंदर की साइट ऐसे फोल्ड करते हुए मैं पूरे जो हमारा नेक है उस पर एक कच्ची सिलाई लगा रहे हूँ देखे इस तरह इस तरह ये मुझे पूरे पर कच्ची सिलाई लगानी है मैंने ये कच्ची सिलाई लगा दी है अम मैं इसको प्रेश से जमाऊंगी क्योंकि हमें ये कच्छी सिलाई उधेरनी है हम उसको निकाल देंगे अच्छी से इसको प्रेश से जमाना है तो इसकी जो मैंने कच्छी सिलाई निकाल दी है अब मुझे इस नेक के डिजाइन को यहां से कट करना है अब मुझे इस जिजान को इसमें अटेच करना है तो हम यहां से लेंगे और यहां से इसको ऐसे सिलाई लगाएंगे इस तरह मुझे किनारे किनारे सिलाई लगानी है देखे तैयार होने के बाद हमारा गला कुछ इस तरह डिजाइन लग रहा है अब मुझे करना है इसमें मौती अटेच तो इसके लिए मैं यहां से धागा लूँगी इसको दुबारा से मुझे वही करना है क्योंकि हमारा मोती थोड़ा टाइट हो जाए देखे इस तरह पूरे नेक पर मुझे यह मौती अटेच करने है हमारा यह नेक कर डिजाइन पूरा कम्पलीट हो चुका है अब जो हमारा यह निउस पेपर है हम इसको हटा देंगे देखे हमारा जो नेक कर डिजाइन है वो पूरा कम्पलीट हो चुका है और तयार होने के बाद यह कितना ब्यूटिफुल दिखाई दे रहा है और आजकर ये नेकी डिजाइन बहुत जादा चल रहे है अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें और जादा से जादा शेयर करें अभी तक आपने मेरे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है